Wide Angle में आपका स्वागत करने के साथ साथ मैं स्वागत करने वाला हूँ हमारे एक ऐसे मित्र का, जिन तक पहुँचने से पहले याद करते हैं ये पंक्तियाँ एक गज़ल की जो इस तरह शुरू होती है कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। नज़्म है ये। तो ये जो बातें निकलती हैं वो दूर तक जाएं कि नहीं जाएं डिपेंड करता है उसको लेके कौन जा रहा है और ले जाने के पीछे क्या नीयत क्या है, निष्ठा कितनी है। उस हिसाब से जब हिंदी की बात को लेकर हम Anoop Bhargava की तरफ जाते हैं तो लगता है वो बहुत दूर तक हिंदी की बात को लेकर जाते हैं, बड़े प्यार के साथ लेकर जाते हैं। और उसी प्यार से जब वो एक ऐसे आयोजन में पहुँचे जिसका संबंध हिंदी के साथ में ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी के विकास के साथ में भी है, भारत सरकार के साथ में भी है, तो उस आयोजन के बारे में भी कुछ उनसे जानेंगे और कहाँ-कहाँ वो इस बात को लेकर पहुँच रहे हैं, बात करेंगे कवि Anoop Bhargava जी से। स्वागत है आपका, नमस्ते।
नमस्कार अशोक जी।
तो यात्रा की तरफ ही चलते हैं सीधे सीधे। जो ये आयोजन था फिजी में था?
जी हाँ, जी हाँ।
हाँ, क्या था?
हाँ, तो इसका मैं अशोक जी थोड़ा आपको पृष्ठभूमि दूं। ये जो विश्व हिंदी सम्मेलन है वो पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था नागपुर में, जिसमें महादेवी वर्मा जी ने अध्यक्षता की थी। लेकिन उसके बाद से ये लगभग हर तीन या चार बरस के बाद विश्व के अलग-अलग देशों में होता है। तो जैसे करीब 2008 में हमारे, हमारा न्यूयॉर्क में हुआ था विश्व हिंदी सम्मेलन, उसके बाद ये साउथ अफ्रीका में हुआ, फिर वो भारत में हुआ भोपाल में, उसके बाद पिछला विश्व हिंदी सम्मेलन मॉरिशस में हुआ, और इस बार जो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन था वो फिजी में हुआ, जिसमें मुझे जाने का अवसर मिला।
तो अनु जी, ये जैसे तो नाम से पता लगता है विश्व हिंदी सम्मेलन है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी की बात होगी, फिर भी क्या उसका उद्देश्य रहता है?
जी हाँ,
और अभी वाले तक आने से पहले, पहले वाले भी आपने कुछ जो न्यूयॉर्क में हुआ था वो भी अटेंड किया था, तो क्या उसका प्रभाव रहता है?
जी हाँ, जी जी जी। देखिए अशोक जी, इसके जो, इसका जो कारण है और जो उद्देश्य रहा है वो है कि विश्व के देशों में हिंदी का प्रचार और प्रसार करना। और कई सम्मेलनों से एक मुद्दा ये भी रहा है कि हिंदी को एक वैश्विक भाषा के रूप में बढ़ाया जाए, उसे संयुक्त राष्ट्र संघ में लाया जाए, इस दिशा में भी कुछ काम हो रहे हैं। लेकिन मैं अगर ईमानदारी से कहूँ तो जो मेरा जो इसमें उद्देश्य रहता है वो है कि अपनी तरह के साथियों से मिलना जो हिंदी से जुड़े हुए हैं, है ना। तो उस के हिसाब से देखा जाए तो ये एक नेटवर्किंग के हिसाब से मेरे ख्याल से विश्व का सबसे बड़ा हिंदी का सम्मेलन है कि एक स्थान पर इतने कम समय में आपको इतने हिंदी विद्वानों से मिलने का मौका मिल जाता है।
अच्छा, एक तो ये नेटवर्किंग बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि लॉन्ग टर्म में आप क्या करेंगे उसके बारे में आ, कुछ प्रारूप बनाने में थोड़ा मंथन चिंतन उसके लिए अवसर मिल जाता है।
जी। जी।
फिर भी लेकिन वो तीन चार दिन जितने दिन का भी ये सम्मेलन होता है तो वहाँ से टेक होम मैसेज की तरह क्या बात निकल कर आई, खास करके फिजी से?
जी हाँ, जी। जी हाँ, तो सबसे पहले इसके हम उस पर जाते हैं जो इसका जो थीम रखी गई थी और वो बहुत अच्छी बनाई गई थी। बालेंदु दधीच जो मेरे मित्र हैं, उनके उनका भी उसमें सुझाव रहा था कि हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेधा मेघा तक, है ना। तो इसमें जो है लगभग सभी कुछ आ जाता है कि हिंदी का जो पारंपरिक ज्ञान है और हिंदी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके साथ में किस दिशा में बढ़ रही है, किस तरह की तकनीकी का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं हिंदी के प्रचार और प्रसार को बढ़ाने में, है ना। तो इसी इन्हीं विषयों पर केंद्रित कुछ जो कुछ सत्र हुए थे जिसमें भारत से बहुत विद्वान कुछ विद्वान आए थे और विदेशों से भी करीब सोलह अलग अलग देशों से विद्वान आए जिन्होंने अपनी बातचीत की। तो कुछ शैक्षिक स्तर हुए, कुछ औपचारिकताएं हुई। भारत के विदेश मंत्री श्री जयशंकर जी वहाँ पे थे, गृह राज्य मंत्री थे, तो सरकार का
कुछ चित्र चित्र भी हम इस आयोजन के will take a look at some of the images.
जी हाँ
Uh, so this is Vishwa Hindi Sammelan Fiji 2023, and of course this is your image. Uh, and uh, I
ये जी हाँ, ये मुख्य स्तर ये जयशंकर जी हैं और फिजी के राष्ट्रपति जो हैं, जी हाँ, उन्हीं के साथ में बातचीत जयशंकर जी का।
वाह, जी जी। तो ये तस, तस्वीरें आपने खींची, उसके लिए भी आपका धन्यवाद है।
जी हाँ।
और तो तो फिर ये तस्वीरों से वापस बात की तरफ आते हैं, हिंदी की बात को लेकर। मेरे दिमाग में ऐसा आता है अनूप जी, मोटा मोटी तीन दृष्टि से या तीन खिड़कियों से हम हिंदी की तरफ बढ़ें अगर ऐसे सामूहिक आयोजनों के संदर्भ को लेकर।
जी।
एक तो भाषा, भाषा का ज्ञान जिसमें कि हिंदी सिखाना इत्यादि आ गया।
जी। जी हाँ।
दूसरा साहित्य और जो हिंदी के प्रवाह में साहित्य की भूमिका हो उसमें वो आ गया।
जी हाँ। जी हाँ।
और जो तीसरा है वो तकनीकी पक्ष आ गया। जैसे आपने अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उल्लेख किया, तो मुझे याद आता है मैंने चैट जीपीटी में ट्राई किया था जब, तो वो हिंदी में त्रुटिपूर्ण वाक्य भी आ रहे थे।
जी।
हो सकता है उन्होंने बाद में कुछ इम्प्रूव किया होगा। तो उसमें वो हम तक, तकनीकी बात सबसे पहले कर लेते हैं।
जी जी।
आप इस तरह भी काफ़ी सक्रिय रहे हैं, आप जो
टेक्नोलॉजी मेरा बैकग्राउंड रहा है तो मेरा मेरी कोशिश रही है कि तकनीकी का प्रयोग करते हुए हिंदी का प्रचार और प्रसार कैसे किया जाए।
जी जी मैं तो आप बहुत काम उसमें भी कर रहे हैं जिसमें साहित्य के प्रवाह को बढ़ाए रखने में तकनीकी का उपयोग होता है, पर दोनों दृष्टि से बात करें अगर तो इजी हो लोगों के लिए हिंदी में लिखना इत्यादि, उस हिसाब से हम बहुत आगे पहुंच गए हैं वैसे।
जी। जी। हाँ हाँ अशोक जी, देखिए ऐसा है कि कुछ समय लगता है उसको कैचअप करने में। तो पहले कोई भी तकनीक आती है तो उसका स्वाभाविक है कि अंग्रेजी में उसको पहले लाया जाएगा, पहले इस्तेमाल किया जाएगा। तो थोड़ा सा लैग रह सकता है हिंदी में उसी उसी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करने में। लेकिन जहाँ तक बेसिक चीज़ों का सवाल है, जहाँ तक हिंदी में टाइप करने का सवाल है, हिंदी में वॉइस टाइपिंग का सवाल है, जहाँ पे जहाँ तक हिंदी में हिंदी को स्कैन करने का सवाल है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडिंग का सवाल है, बहुत हम लोग बहुत आगे बढ़ गए हैं। और अब ये बहाना कोई किसी के पास हम नहीं रख रह, रहने देते कि हिंदी में तकनीकी नहीं है, उसका प्रयोग करना मुश्किल है, है ना। तो सभी में तकनीक हिंदी आ चुकी है। और दूसरी बात ये है कि जब ये दोनों जुड़ी हुई हैं आपस में, जितना हम हिंदी का अधिक प्रयोग करेंगे उतना ही इंसेंटिव रहेगा कंप्यूटर कंपनीज के सा, साथ में हिंदी का अधिक प्रयोग करने के लिए। तो हमें कोशिश करनी चाहिए। और जहाँ तक आपने बताया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो उसमें भी वही बात है कि अभी-अभी शुरू हुई है, तो हो सकता है कि उसमें कुछ खामियां हों, लेकिन हम लोग काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट, गूगल जो दोनों कंपनियां हैं, उन्होंने भारत क्योंकि एक बहुत बड़ा मार्केट है उनके लिए और उसको बहुत गंभीरता से लेते हैं।
तो हम फिर से वहाँ जाएंगे यानी फिजी आपके साथ, पर उससे पहले जो दो प्रकल्प हैं जो मुझे लगता है उद्देश्य जो इस तरह के अधिवेशन का रहता है वो काम आप निरंतर कर रहे हैं, बारह बारह मास आपके द्वारा वो हो रहा है। उस दृष्टि से एक तो जो हिंदी से प्यार है, आपने एक वेबसाइट भी बनाया है, उसके बारे में हमने पहले भी कभी चर्चा की है, लेकिन फिर से बताएं आप कहाँ तक उस यात्रा को लेकर आप पहुँचे हैं।
जी हाँ, जी हाँ, हाँ नहीं, वो बड़ी अच्छी सुखद यात्रा रही। हमारा हिंदी से प्यार है का जो सफ़र था, और वो हमने करीब डेढ़ डेढ़ दो साल पह, डेढ़ साल पहले हम लोगों ने शुरू किया। और एक एक बहुत ही जो एक सिंपल सी अवधारणा थी कि हिंदी से काम करने के लिए, हिंदी में काम करने के लिए आपको हिंदी का विद्वान होना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ हिंदी से प्यार होना ज़रूरी है। और हमने इसी को एक एक सिंपल सी हम लोगों ने टैगलाइन ली कि अपनी भाषा में मुस्कुराइए, है ना। और ये अपनी भाषा में आप तभी मुस्कुरा सकते हैं जब आप अपनी आप अपनी भाषा पे गर्व करें।
तो हमने इसी अवधारणा के साथ में एक हिंदी से प्यार है के नाम से एक समूह शुरू किया, जिसमें हमने बहुत से ऐसे हिंदी के कामों को लिया जिन्हें होना चाहिए लेकिन वो किसी कारण से हो नहीं पा रहे थे, है ना। तो ज़मीन से जुड़ी कुछ परियोजनाएं हम लोगों ने उसमें ली,
जैसे?
जैसे कि साहित्यकार तिथिवार। हम लोगों ने हर दिन पूरे एक बरस तक बिना नागा तीन सौ पैंसठ दिन हर दिन एक साहित्यकार पर एक रोचक आलेख प्रकाशित किया, है ना। फिर हमने एक दूसरी परियोजना में किया कि हमने कहा कि america में उदाहरण के तौर पे जिन जिन विश्वविद्यालयों में हिंदी पढ़ाई जाती है उसका एक डेटाबेस होना चाहिए, तो हम लोगों ने वो तैयार किया। फिर हमने कुछ साहित्यकारों की वेबसाइट्स तैयार की, नरेंद्र कोहली जी पर हमने बनाई, धूमिल पे बनाई, हमारी अपनी सुषम बेरी जी पर हम लोगों ने एक वेबसाइट बनाई। और उसका जो उसी का जो एक दूसरा रूप जिसमें हम बात करना चाहेंगे कि हम लोगों ने अनन्य पत्रिका शुरू करी भारतीय कौंसल आवास की वेबसाइट से, तो उसके बारे में यदि आप चाहें तो हम लोग।
हाँ बिल्कुल, हम उस तरफ जाने से पहले हिंदी से प्यार है थोड़ा और रुकते हैं।
जी जी जी।
जो हिंदी में लेखन को बढ़ावा मिले उस दृष्टि से क्या ये हिंदी से प्यार है या इस प्रकार के जो प्रकल्प हैं वो कितना उसका योगदान रह पाता है?
बिल्कुल, तो मैं उस पर आता हूँ। तो हिंदी से प्यार है में हमारी एक परियोजना रही कविता की पाठशाला, जिसमें हमने हमने कहा कि जो लिख रहे हैं उनके लिए तो बहुत से मंच हैं, लेकिन जिनके मन में लिखने की इच्छा है वो कहाँ जाएं। तो उसके लिए हमने कविता की पाठशाला शुरू करी, जिसमें हमने कविता की हर एक विधा को एक एक करके उस पर हम लोगों ने आ, आ, कुछ गेस्ट लेक्चरर्स को बुलाया, शिक्षकों को बुलाया, जिन्होंने कविता की तकनीक को समझाया। तो उसमें हम लोगों ने उदाहरण के तौर पे नवगीत को लिया, हम लोगों ने हाइकू को लिया, हम लोगों ने दोहे लिए, हम लोगों ने गज़ल ली। और गज़ल की बात आती है तो मैं कहना चाहूँगा कि हमारी सफलता इस बात में है कि करीब 16 गज़लकार जिन्होंने पहली बार कविता की पाठशाला में गज़ल सीखी, उसको हमने फिर नाम दिया था आगाज़ के नाम से। तो उसमें उन्होंने गज़ल लिखना सीखा और फिर उन्हीं इस स्तर पर वो पहुंच गए कि हमने उन 16 गज़लकारों की एक किताब प्रकाशित की, है ना।
वाह, बहुत बढ़िया,
तो ये हम अपनी उपलब्धि मानते हैं कि जिन्होंने कभी गज़ल का क ख ग घ भी नहीं सीखा था, उन्हें हमने करीब एक बरस में इस स्तर पर ला दिया कि उनकी पुस्तक प्रकाशित हुई।
बहुत ही बढ़िया। तो बात कविताओं की चल पड़ी है तो दो पंक्तियां लेते हुए आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप अपनी कोई रचना हम तक पहुंचाएंगे। और कविता सत्य तक पहुंचने का एक मार्ग कह दें या एक ढंग तरीका ऐसा कुछ। तो इस बात को कहती हुई दो पंक्तियाँ आप तक पहुंचाता हूँ कि दर्द किसी का अपना लगता, दर्द किसी का अपना लगता कविता में जब पाता हूँ, वरना सतही शब्द सजाकर मैं सबसे मिल आता हूँ।
दर्द किसी का अपना लगता। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
तो, तो ये जी जी, तो आप अपनी किसी रचना के साथ हमारे दर्शकों को जोड़ें।
चलिए, मैं आपको आज एक अपनी, मैं बहुत छोटी-छोटी कविताएं लिखता हूँ जैसा आपको मालूम है, लेकिन एक थोड़ी सी लंबी कविता एक कहानी की तरह इसको लीजिए।
स्वागत है।
इसका शीर्षक मैंने दिया है अगले खंबे तक का सफ़र।
जी।
तो मैंने कुछ कहा कि मैं और तुम पहाड़ी वाले शहर की लंबी घुमावदार सड़क पर हाथों में हाथ डाले बेमतलब बेपरवाह मीलों चला करते थे।
क्या बात है,
और खंभों को गिना करते थे।
वाह,
मैं चलते चलते थक जाया करता था और घर लौटना चाहता था, पर तुम कोट की जेब से हाथ निकाले बगैर मन ही मन उंगलियों पर कुछ गिनने का बहाना करने के बाद कहती थी, बस उस अगले खंबे तक और।
क्या बात है,
आज मैं अकेला ही उस सड़क पर निकल आया हूँ। दृश्य बदलता है। आज मैं अकेला ही उस सड़क पर निकल आया हूँ। खंबे मुझे अजीब निगाह से देख रहे हैं। खंबे मुझे अजीब निगाह से देख रहे हैं, जैसे मुझसे तुम्हारा पता पूछ रहे हैं।
क्या बात है,
मैं चलते चलते थक गया हूँ। मैं चलते चलते थक गया हूँ, लेकिन वापस नहीं लौटना है। किसी तरह हिम्मत करके उस अगले खंबे तक पहुंचना है।
क्या बात है, क्या बात है,
मैं चलते चलते थक गया हूँ, लेकिन वापस नहीं लौटना है। किसी तरह हिम्मत करके उस अगले खंबे तक पहुंचना है। जानता हूँ तुम्हें तेज चलने की आदत थी, शायद तुम अगले खंबे तक पहुंचकर मेरा इंतज़ार कर रही होगी, मेरा इंतज़ार कर रही होगी।
क्या बात है, क्या बात है।
धन्यवाद।
बहुत एक कसक भी है, एक करा भी है, एक आस भी है, एक आह भी है। और ये रचना सुनते हुए मुझे ये दो पंक्तियाँ याद आई कि बहुत जानी मानी पंक्तियाँ हैं अनु जी की, उन रास्तों ने जिन पे तुम हम सफ़र थे मेरे, मुझे रोक करके पूछा तेरा हम सफ़र कहाँ है।
मेरे तेरा हम सफ़र कहाँ है, वही वही बात, लगभग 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 वही बात।
<laughs> हाँ वही बात है। तो इस बात को लेते हुए फिर से हम लेखन की तरफ अगर व्यावसायिकता के साथ देखते हैं तो अभी भी ऐसा है कि जो बिकती हैं पुस्तकें अधिक, उसमें हिंदी भाषा की पुस्तकों के साथ अगर आप अंग्रेज़ी की तुलना करेंगे भारत में भी, तो अंग्रेज़ी के जो लेखक हैं वो रईस हों किसी स्तर पर ऐसा रहता है, उनके पब्लिशर भी और प्लस उनको मार्केट के हिसाब से देखा जाए पाठक जो है भारत के बाहर भी अधिक मिल जाते हैं, हिंदी वालों को भारत में भी नहीं मिल पाते। इससे हम कैसे जूझ सकते हैं?
ये बहुत चिंतनीय विषय है अशोक जी। और जैसा एक तो आपने इशारा किया ही कि जो अंग्रेजी है वो एक तरह से स्टेटस सिंबल की तरह मानी जाती है कि आपको चाहे समझ में आए या ना आए, लेकिन आपके हाथ में अंग्रेजी पुस्तक का दिखना आपको एक अलग स्तर पे ले जाता है। तो एक तो ये समस्या है। दूसरी जो मुझे समझ में नहीं आती, हम ये नहीं कह सकते कि हिंदी के पाठक नहीं हैं, क्योंकि अगर आप समाचार पत्रों को देखा जाए तो करोड़ों की संख्या में हिंदी के समाचार पत्र बहुत चलते हैं।
जी।
लेकिन जब किताबों की बात आती है तो हमारे जो बेस्ट सेलर ऑथर भी हैं, मुझे बड़ा दुख होता है और आश्चर्य होता है कि उनकी भी किताबों की जो संख्या है बिकने वाली वो हज़ारों में ही होती है, लाखों में या लाखों तक नहीं पहुंच पाती। तो बड़ा अजीब सा ये है कि हम लोगों की, इसका स्पष्ट अगर मैं कहूँ तो हम लोगों की किताब हिंदी में विशेष रूप से किताबों को पढ़ने की आदत बहुत कम हो गई है।
क्या करें इसके लिए?
नहीं, इसके लिए तो कोई सरल उपाय नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरा, मुझे ये लगता है कि हमें थोड़ा मार्केटिंग की ज़रूरत है। हिंदी
इसमें मैं आपके साथ याद करूं नरेंद्र कोहली जी को, तो मुझे लगता है वो हाल ही के समय में ऐसे एक लेखक थे जिनकी किताबें खूब बिकती थी।
ये बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और उसमें आप ये देख सकते हो कि भारतीय संस्कृति का रस जो है उसको वो एक नए ढंग से अपनी लेखनी के माध्यम से पहुंचा रहे थे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो एक तरफ तो ये बात भी है कि किस तरह का लिखा जा रहा है, और फिर भी आपने सही कहा, प्रश्न बहुत जटिल, यह समझिए कि इतना आसान नहीं और किसी यांत्रिक ढंग से नहीं है लेखन की, वो इस तरह का छाप दिया और <laughs> चल पड़ा, कौन सी बात कहाँ पाठकों को खुश है।
जी। जी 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 जी
फिर भी मैं ये समापन इस संदर्भ को करने से पहले सिक्के का दूसरा पहलू भी है, कई रचनाएं पसंद की भी जा रही हैं, जैसे हमने बात की थी, यहाँ भी आई थी प्रत्यक्षा जी, तो उनका उपन्यास भी काफ़ी अच्छे सराहा गया, पारा पारा जो है वो भी, और कई नए लेखक इस दृष्टि से।
जी। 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 जी जी। तो नहीं, वहाँ पर मैं करना चाहूँगा इस बात को रेखांकित कि एक नई युवा लेखकों की एक पीढ़ी आ रही है जिनकी भाषा अलग है, जिनके मुहावरे अलग हैं, जिनके लेखन की शैली अलग है।
जी
और खुशी की बात यह है कि उनका एक पाठक वर्ग धीरे धीरे बन रहा है। तो आशा की एक किरण जगती है कि अगर आप नए ढंग से, नई भाषा में, नए विषयों पर अगर आप लिखते हैं तो आपका पाठक वर्ग बन सकता है।
तो अनन्या की तरफ चलते हैं, जो आपका बहुत ही प्रिय उसका प्रोजेक्ट कह रहे हैं या जो पत्रिका, और मुझे लगता है आप आपने उसमें क्रिएटिव विजन जो आपका उसके विस्तार की दृष्टि से रहा कि इंडियन कॉन्सुलेट न्यूयॉर्क से शुरू हुआ, फिर अन्य देशों में भी वो हुआ, तो ये अपने आप में एक अभूतपूर्व किस्म का डेवलपमेंट माना जाएगा।
जी। जी जी।
इसके साथ कि आप अनन्या के बारे में बताएं, जो प्रतिक्रियाएं आपने अब तक देखी हैं, पठनीयता में एक तो हम हाथ में लेकर पढ़ते हों और एक ऑनलाइन पढ़ रहे हों, क्या अंतर आपको लग रहा है? ये भी उसी तरह मतलब सराही जा रही, स्वीकार की जा रही है?
हाँ, तो देखिए दो बातें हैं कि जहाँ तक पठनीयता का सवाल है वो मेरा भी मानना है अभी तक कि जो हाथ में एक किताब को लेकर पढ़ने की बात है वो मज़ा है, वो कंप्यूटर पे पढ़ने में नहीं है। लेकिन उस दिशा में हम लोगों ने दो प्रयास किए। पहला प्रयास तो ये कि हमने जो कंप्यूटर पे भी जो उपलब्ध करवाते हैं, हम लोग पीडीएफ फॉर्मेट में तो उपलब्ध करवाते ही हैं, जिसको आप प्रिंट करके पढ़ सकते हैं एक पत्रिका की तरह। लेकिन अगर आप वो नहीं चाहते तो हम आपको एक ई बुक की तरह भी फॉर्मेट में देते हैं उसको, जिसमें कि आप पन्नों को पलट सकते हैं और उसमें पन्नों के पलटने की आवाज़ भी आती है, है ना।
वाह।
तो वो भी आप कंप्यूटर पे आप उसको पढ़ सकते हैं। और जहाँ तक कारण है कि हम क्यों कर रहे हैं, उसका सीधा सा कारण है कि हमारे पास अनन्य पत्रिका को निकालने के लिए बिल्कुल जिसको बोलना चाहिए शून्य बजट है, ज़ीरो बजट पे। और ये हम गर्व करते हैं इस बात पर कि हम लोगों ने पिछले एक बरस से न केवल america में तो निकाल ही रहे हैं हम अनन्य, लेकिन हम बारह और देशों में उनके संस्करण निकल रहे हैं। और संस्करण का मतलब ये नहीं है कि जो हमने यहाँ पे बनाया उसी को वहाँ पे छाप रहे हैं। ये जो बारह देशों में पत्रिका निकल रही है वो वहाँ के पूर्णतः वहाँ के स्थानीय प्रयासों से निकल रही है, वहाँ के लेखकों के द्वारा, वहीं के संपादकों के द्वारा संपादित की जा रही है, है ना। तो इसको ध्यान में रखते हुए ये सब ज़ीरो बजट के साथ कर पाना केवल इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही संभव है।
इलेक्ट्रॉनिक माध्यम <clears throat> तो है ही है, पर उसके साथ जो एक हिंदी से प्यार है और समर्पण है, वो इसको लेकर आगे जाता है।
जी जी।
आगे चलते हुए फिर हम फिजी की तरफ चलते हैं, वहाँ का जो कुछ अनुभव आपका रहा बताइए।
जी जी।
हाँ, तो जैसा मैंने कहा कि अगर मैं इस अनुभव को दो मेरी प्रतिक्रिया को मैं अगर दो भागों में बांटूं कि एक तो जि, मैं जिस उद्देश्य से गया था उसमें कितना हासिल हुआ, तो मैं तो बहुत खुश था कि वहाँ पे बहुत से जो समान विचारों विचार के लेखकों से और जो हिंदी के प्रचार प्रसार में जुड़े हुए हैं उनसे मिलने का मौका मिला। जो हम काम कर रहे हैं वो हमने उनके साथ बांटा और मुझे जानकर खुशी हुई कि वहाँ पे अनन्य के बारे में बहुत से लोगों को पहले से पता था, है ना। तो इस हिसाब से तो मेरी यात्रा सफल रही।
अच्छा अनूप जी, विदेश मंत्री जो हमारे हैं वो अभी एकदम एक तरह के ग्लैमरस व्यक्तित्व हैं, क्योंकि वो जिस तरह से अपनी बात कहते हैं और कई विषयों पर वो बहुत पसंद की जाती रही है, वो वायरल भी होते हैं उनके छोटे छोटे स्टेटमेंट। वहाँ पे उन्होंने क्या कहा हिंदी से संबंधित?
हाँ, तो सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि जयशंकर जी ने मुझे बहुत प्रभावित किया और दो तीन बातें मैं उसमें जोड़ना चाहूँगा। पहली बात तो ये कि क्योंकि एक तो बहुत उन्होंने हिंदी में बोला, सबसे पहली बात तो ये, और बहुत अच्छी हिंदी में बोला।
हम्म
और जहाँ तक मेरी समझ है, जो समापन में उन्होंने जो वक्तव्य दिया था वो बिना देखे बोला उन्होंने, है ना।
हम्म
तो वो मुझे एक बहुत ही और बड़े संक्षेप में उन्होंने अपनी बात को कहा, बिंदु बिंदु जो थे उनके, मतलब बड़ा ऑर्गेनाइज्ड वे में जिसको मैं कहना चाहूँगा, तो वो मुझे बहुत प्रभावित किया उन्होंने। और जो पूरा जो वहाँ पे जो जो इंतज़ाम किए गए थे जिसके लिए विदेश मंत्रालय जिम्मेदार था, वो बहुत अच्छे हुए। लेकिन कमियां थी उसमें, मैं उस पर भी उस पर भी मैं जाना चाहूँगा।
स्वाभाविक है जी, आप जाएंगे तो हम भी चलेंगे आपके साथ।
तो जी हाँ, जी हाँ,
लेकिन उससे पहले मैं इस पर थोड़ा सा आ जाता हूँ वापस, जो कमियों के पहले की बात है।
जी।
मुझे लगता है वर्तमान जो आ, सरकार है उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी हिंदी भाषा के साथ प्रेम रखते हैं, वो हिंदी में अभिव्यक्त करते हैं। फिर ये अमित शाह जी ने भी किसी अपने संबोधन में हिंदी को आत्मविश्वास के साथ अपनाने की तरफ जो बात कही थी वो भी एक प्रभाव इस रूप में रखती होगी कि कहीं ना कहीं लोग उत्साहित होते हैं, प्रोत्साहित होते हैं कि हाँ भाई हम भारत के हैं, भारत में हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, और उस तरह का वो वो कहीं ना कहीं वहाँ भी दिखाई देता होगा।
जी, बिल्कुल, जी
सरकारी कार्यक्रम था एक तरह से तो।
हाँ हाँ बिल्कुल दिखाई देता था। और जो आपने बात कही उसमें मैं एक बात और जोड़ना चाहूँगा जो शायद अमित शाह जी ने कही थी और मैं भी उस पर से इत्तेफाक रखता हूँ कि देखिए, आप कितने कुशल हैं ये आपके अंग्रेजी ज्ञान से नहीं होना चाहिए, है ना। अगर आप इंजीनियर हैं तो आप कितनी इंजीनियरिंग जानते हैं, है ना, उस पर निर्भर करना चाहिए, न कि आप कितनी अंग्रेजी जानते हैं। अगर आप डॉक्टर हैं तो आप कितने अच्छे डॉक्टर हैं, कितनी अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं, उस पर निर्भर नहीं करना चाहिए, है ना। तो ये जो बात है आत्मविश्वास से जुड़ी हुई बात जो आपने कही, वो हमें बहुत ज़रूरत है।
और फिर मैं उसी पे लौटना चाहूँगा कि हमने जो हिंदी से प्यार है का जो सूत्र वाक्य दिया वो वही कहा, अपनी भाषा में मुस्कुराइए, है ना। तो वो आत्मविश्वास अगर हम पैदा कर लेते हैं, और ये आत्मविश्वास वहाँ देखने को मिला फिजी में, है ना।
और आप कुछ वहाँ जो आपको लगा कि और होना चाहिए था।
हाँ हाँ वो मैं उस पर व्यवस्था की तरफ मैं थोड़ा सा ध्यान देना चाहूँगा कि पहली बात तो ये कि हर काम मुझे लगा कि वो देर से हुआ, है ना। उदाहरण के तौर पे हमें फिजी जाना है, इसका पता हमें तो फिर भी करीब दस दिन पहले लग गया था, लेकिन भारत से जो लोग चल रहे थे उन्हें मुझे बताया गया है कि तीन दिन पहले उन्हें बताया गया कि आपका चयन फिजी के मन उसमें हुआ है। तो एक ये थोड़ी बड़ी अजीब सी बात थी। दूसरा, हाँ
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल है, मैं इससे सहमत हूँ आपसे जी।
जी, और दूसरा मुझे लगा कि जो विषयों का जो चयन था, मतलब जो उसकी जो थीम थी वो तो काफ़ी आगे की हमने सोची थी, लेकिन विषयों का चयन जो था सत्रों के लिए वो थोड़ा पारंपरिक तरीके से ज़्यादा था। बहुत अधिकांश वक्ताओं ने जो शुरू में बोल रहे थे उन्होंने समय से ज़्यादा समय लिया, तो जो बाद में बोलने वाले वक्ता थे उनके लिए समय नहीं बच पाया। तो एक ये बड़ी गलत बात थी, क्योंकि वक्ताओं के पास समय नहीं था, इसलिए उनकी जो कमी थी अपने पत्रों को पढ़ने में वो झलक रही थी। ये मुझे थोड़ा सा लगा। और एक बात जो मुझे लगी कि कुछ वक्ता, कई वक्ता जो थे वो विषय पर नहीं बोल रहे थे, वो उनकी खुद की विचारधारा क्या है, वो किस खेमे से आते हैं, उसकी बात ज़्यादा हो रही थी। तो ये नहीं होना चाहिए था।
तो ये जो बात है उसको मैं भी अपनी तरफ से यूँ दोहराऊँ कि एक तो जो भी अतिथि आते हैं उनका सम्मान हो, वो अपने स्थान पर है, उस स्थान पर सम्मान हो, व्यवस्था अच्छी है, लेकिन साथ साथ समय पर उनको सूचित किया जाए, क्योंकि वो सरकारी मेहमान, सरकारी मेहमान के कई अर्थ निकल जाते हैं, और यहाँ मैं एकदम शुद्ध सम्मानित <laughs> ढंग से कह रहा हूँ।
जी। जी।
तो आपको अगर अग्रिम सूचना नहीं होगी तो आप तैयारी नहीं कर पाएंगे, और किसी काम में आपका कमिटमेंट होगा तो अचानक वहाँ से निकलना पड़ेगा। तो ये मुझे लगता है, पर ये सारे प्रसंग ऐसे हैं कि जिस पे आप और मैं अधिक विस्तार में जाके अपने दर्शकों का भी लाभ नहीं कर पाएंगे। और जो आपने समय का सम्मान करने की बात की थी, उसका सम्मान करने का समय मेरे पास भी आ गया है, तो हम अपनी बातचीत को विराम दें। उससे पहले फिर एक बार आपके अंदर जो एक उत्साह है, जो कि मुझे लगता है औरों को भी प्रेरित कर देता है, तो उसको लेते हुए अभी कौन सी ऐसी बात है जिसको लेके आप अंग्रेजी में कहें तो एक्साइटेड हैं?
उत्साहित है।
जी।
हाँ, मैं अशोक जी, मेरा एक स्वप्न है, और क्योंकि मैं हम न्यूयॉर्क में रहते हैं, तो मेरा ये स्वप्न है कि न्यूयॉर्क जो है वो बहुत तरह से एक फाइनेंशियल कैपिटल तो है ही, राजनयिक दृष्टि से भी, पॉलिटिकल दृष्टि से भी बहुत बड़ा एक स्थान है। क्यों ना हम उसे एक कल्चरल सेंटर की तरह भी डेवलप करें, सेंटर ऑफ जिसको बोलना चाहिए, मैं और विशेष रूप से मैं बात कर रहा हूँ भारतीय कला, संस्कृति और साहित्य की। तो ये मेरा स्वप्न है कि हम न्यूयॉर्क को एक कल्चरल हब की तरह एक डेवलप करें भारतीय संस्कृति के इर्द गिर्द, और इसमें हमें बहुत से लोगों का की ज़रूरत पड़ेगी, उनकी सहायता की ज़रूरत पड़ेगी। आ, मुझे खुशी है कि भारतीय कौंसलावास जो है आ, अभी इस समय वो हमारे साथ पूरे हमारे साथ में हैं। उनका अगर हमें सहयोग मिले और कुछ जो यहाँ पर प्रतिष्ठित लोग हैं जो कि हमें कुछ और सहायता दे सकते हैं, उनकी अगर मदद मिले तो हम न्यूयॉर्क को एक भारतीय संस्कृति के लिए एक एक साहित्यिक और सांस्कृतिक राजधानी की तरह बना सकते हैं।
बहुत बढ़िया। तो अनूप जी, मुझे लगता है आप जो सोच रहे हैं उस दिशा में कई लोग सोच भी रहे हैं, कुछ कुछ काम हो भी रहा है, पर एकदम संगठित रूप से कुछ कंक्रीट जिसे कहते हैं वो होगा ही।
जी जी।
जब ऐसा बीज स्वप्न रूप में आए तो आगे बढ़ेगा। बहुत सारी मंगल कामनाओं के साथ आभार है आप हमारे स्टूडियो में पधारे। और ये जो यात्रा है हिंदी भाषा के साथ प्रेम की, उसमें हम सब सम्मिलित हैं ही हैं। और जब हम आगे बढ़ते हैं तो भाषा के साथ जो संस्कार आते हैं वो हमें विस्तार और प्यार और अपने अंदर एक आनंद की झनकार के साथ जोड़ते हैं, वो हमारे जीवन में बनी रहे, इसकी कामना अनूप जी के और आप सबके लिए करते हुए नमस्कार।
नमस्कार।